दोस्तों आपने देखा होगा बहुत सारी चीज़ें आप जब ख़रीदते हैं, जब कोई भी आप कपड़ा खरीदो या फिर कोई भी चीज़ खरीदते हैं, कॉस्मेटिक आइटम खरीदो, कुछ भी खरीदो, तो उसमें क्या होता है कि उसमें एक लिखा होता है Mrp इतना, ठीक है। तो Mrp आप जब देखते हैं तो आपके मन में एक सवाल ज़रूर उठता होगा कि यार Mrp क्या होता है, ठीक है। तो मैं आज इसके बारे में पूरा आपको बताने वाला हूँ कि ये Mrp क्या होता है और selling price क्या होता है। तो वीडियो को एंड तक देखना। अगर इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं मेरे चैनल RETAIL GYAAN। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो Mrp होता है, ठीक है, Mrp का मतलब क्या होता है, मैक्सिमम RETAIL PRICE, ठीक है। मैक्सिमम RETAIL PRICE इसका मतलब होता है क्योंकि आप Mrp बहुत सा अगर किसी को पता था तो आप कमेंट लिख सकते हैं, जिन-, जिनको नहीं भी पता था वो भी कमेंट कर सकते हैं कि यार जो होता है, Mrp का मतलब क्या होता है। Mrp जो होता है उसका मतलब होता है मैक्सिमम RETAIL PRICE, ठीक है, इसका फुल फॉर्म होता है। अब मैक्सिमम रिटेल फुल प्राइस तो मैंने आपको बता दिया, बट एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है, इसके बारे में मैं आपको बताना वाला हूँ। एक होता है selling price, selling price और Mrp, ठीक है, दोनों जो होते हैं बहुत अलग-अलग चीज़ें। दोस्तों जो Mrp होता है, मैक्सिमम RETAIL PRICE जो होता है, उसका मतलब होता है कि जो Mrp जो उस पर लिखी हुई है, कोई भी प्रोडक्ट है उसके ऊपर जो Mrp लिखा होता है उसको आप उसके रेट से ऊपर नहीं बेच सकते हैं। वो क्यों नहीं बेच सकते? क्योंकि गवर्नमेंट ने एक एक्ट तैयार किया हुआ है इसके ऊपर कि अगर आप कोई भी, कोई भी दुकानदार है, अगर कोई भी कंपनी वाला है, अगर वो Mrp से ज़्यादा रेट पे उस चीज़ को बेच रहा है तो उसके ऊपर लीगल एक्शन हो सकता है, ठीक है दोस्तों। उसके लिए एक स्पेशल एक्ट बनाया है, इसलिए जो Mrp होता है Mrp के ऊपर ही वो बेचना पड़ता है प्रोडक्ट, उसके ऊपर अब आप बेचते हो तो आप फंस सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आगे जो बात आती है होता है selling price. आपने देखा होगा दोस्तों कि जो selling price होता है, selling price का मतलब क्या होता है? selling price का मतलब होता है जो Mrp है, Mrp से आप कम रेट पर उसको बेच सकते हैं बट ज़्यादा रेट पे नहीं बेच सकते। सपोज की बात है कोई सौ रुपये की चीज़ है, उसके Mrp सौ रुपये, अगर उसको आप नब्बे रुपये में बेचते हैं तो उसका selling price होता है, ठीक है। मतलब अपनी मर्जी से आप जो रेट बेचते हैं, ठीक है, उसको हम selling price बोलते हैं। अब इस selling price कहाँ पे आप देखा जाता है, आप तो ये ज़रूर क्वेश्चन होगा जो आपके माइंड में कि यार जो Mrp होता है, Mrp तो हमने सुना हुआ है, आप बहुत सारे ब्रांडों में देखते हैं, बहुत सारी चीज़ों में देखते हैं। आप सुपर स्टोर में जाते हैं या फिर कहीं में मॉल में जाते हैं, किसी ब्रांड के शोरूम में जाते हैं, किसी कपड़े के शोरूम में जाते हैं, हर चीज़ में Mrp लिखा होता है। बट जो selling price होता है ये कहाँ लिखा होता है, ये तो होता ही नहीं कहीं भी। मैं आपको बता दूँ जो selling price होता है आपने होलसेलर देखे होंगे, ठीक है, जो होलसेलर होते हैं, जो किसी प्रोडक्ट को बेचते हैं, ठीक है, जो होलसेलिंग का काम करते हैं, वो लोग वहाँ पे जो होता है वो selling price का काम करते हैं। जो होलसेलर होता है, सौ रुपये की कोई चीज़ है, ठीक है, उसका mrp जो होता है मैक्सिमम जो होता है उसका सौ रुपये। होलसेलर को वहाँ से वो बहुत कम रेट में पड़ती है, ठीक है, सौ रुपये से कम रेट में पड़ती है। सपोज की बात है सौ रुपये उस पर mrp लिखा हो, मैक्सिमम रेट लिखा होता है, बट वहाँ से जो चीज़ चीज़ पड़ रही है उसको वो शायद से वहाँ से जो होता है उसको साठ सत्तर रुपये की पड़ेगी, साठ सत्तर ऐसे पड़ता है, ठीक है। उसके बाद उसने क्या बेचा, वो चीज़ आगे उसने जो आगे जो उसके बाद ख़रीदने जाते हैं, जो माल लेने जाते हैं, ठीक है, तो उसके बाद कोई भी दुकान वाला उससे माल लेने जाता है तो उसको वो सौ रुपये उस पर mrp लिखा हुआ तो उसको नब्बे रुपये में देता है, ठीक है। नब्बे रुपये का उसने दिया तो नब्बे रुपये जब देता है तो सौ रुपये में जो होता है वो आगे दुकानदार बेचता है उसको, तो दस रुपये का फ़ायदा दुकानदार के लिए वो बच जाता है, तो उससे ऊपर वो नहीं बेच सकता। तो selling price मैक्सिमम जो होता है वो होलसेलर के पास होता है। तो आप अपने माइंड में ये चीज़ बैठा लीजिए, जो selling price होता है उसका मतलब होता है अपनी मर्जी से जो रेट देते हैं, ठीक है, mrp से कम जो रेट में देते हैं उसको हम selling price बोलते हैं। mrp जो उस पर लिखा होता है मैक्सिमम रेट प्राइस, जो मैक्सिमम जो होता है, मैक्सिमम जो रिटेल प्राइस होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं mrp। होप आपको समझ आ गया होगा, आपके डाउट क्लियर होगा कि mrp क्या होता है, selling price क्या होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना मत भूलना। अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो दोस्तों मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम एंड टेक केयर।